हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं BFA course के बारे में। दोस्तों, अगर आपने प्लस टू की कक्षा पास कर ली है और उसके बाद अगर आप BFA course करना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको इस कोर्स के बारे में बताऊंगा। अगर आपको ये जानना है कि प्लस टू के बाद और कौन-कौन से कोर्स होते हैं तो उन वीडियोस का लिंक आपको मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां जाकर देख सकते हो। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि BFA की फुल फॉर्म क्या है। इसकी फुल फॉर्म है Bachelor of Fine Arts. दोस्तों, आज की जो जनरेशन है वह कुछ क्रिएटिव और कुछ खास करने में भरोसा रखती है। इस कोर्स में स्टूडेंट्स पेंटिंग बनाकर अपनी कला को निखार सकते हैं, बल्कि अपने शौक के साथ इसमें बेहतरीन करियर बना सकते हैं। इसलिए जो इस कोर्स की मांग है वह ज़्यादातर फील्ड में बढ़ रही है। फाइन आर्ट्स में पेंटिंग, फोटोग्राफी, फिल्म, वास्तुकला आदि इसमें आ जाता है। जो स्टूडेंट क्रिएटिव होते हैं पेंटिंग और स्कल्पचर में, तो उन स्टूडेंट्स को इस कोर्स में ज़रूर जाना चाहिए और अपना फ्यूचर अच्छे तरीके से वह बना सकते हैं इस कोर्स को करके। तो आइए अब बात करते हैं कि यह कोर्स कितने वर्ष का होता है। यह कोर्स लगभग फोर वर्ष का होता है और इस कोर्स में दोस्तों आपको विजुअल एंड परफॉर्मिंग आर्ट्स, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि आपका जो माइंड है वो क्रिएटिव होना चाहिए अगर आप इस कोर्स को करना चाहते हो। तो यह कोर्स काफ़ी ज़्यादा आसान होता है और प्लस टू के बाद इस कोर्स को काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स करते हैं। तो अभी मैं आपको बताता हूं कि इस कोर्स में आपको किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। इस कोर्स में आपको poster design, portrait painting, graphics, print making, life study और ड्राइंग जैसे सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। और भी इस फील्ड में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान पढ़ाए जाते हैं और इसमें प्रैक्टिकल वर्क ज़्यादा होता है ताकि जो आपकी पेंटिंग की जो स्किल है वो और ज़्यादा अच्छी हो जाए। अगर आप इस कोर्स में एक अच्छे तरीके से मेहनत करोगे, एक अच्छे तरीके से प्रैक्टिकल वर्क करोगे तो आपकी जो स्किल है वो काफ़ी ज़्यादा इन्हांस होगी।
अगर आपको BFA के कोर्स में एडमिशन लेना है तो इसके लिए आपको प्लस टू की जो कक्षा है वो आपको पास करनी होगी। एडमिशन के लिए कुछ यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस ऐसे भी होते हैं कि जो आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम के बाद ही आपको कॉलेज में एडमिशन देते हैं, पर कुछ कॉलेजेस ऐसे भी होते हैं कि जो बिना एंट्रेंस एग्ज़ाम के आपको एडमिशन दे देते हैं। अंत में दोस्तों, मैं आपको इतना कहना चाहता हूं कि अगर आपका दिमाग क्रिएटिव है तो आप इस फील्ड में ज़रूर जाएं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको BFA के कोर्स के बारे में बताया है। अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और अगर आपको ये जानना है कि प्लस टू के बाद और कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं तो उन वीडियोस का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां जाकर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।